अगर दोस्तो आप भी अपने प्लेइट के एप पर लगाना चाहते हो यानि कि पासवर्ड लगाना चाहते हो जैसे कि मैं अपने क्रोम ब्राउजर पर इस तरीके का लगाया हूँ पासवर्ड लगाया हूँ तो दोस्तो इस तरीके का अगर आप अपने प्लेइट के एप पर देरी के तो सबसे पहले दोस्तों आपको अपने स्मार्टफोन के अंदर जो सेटिंग का एप होता है उसे ओपेंड कर लेना है setting के app को open करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको scroll down करके नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पर एक option आपको देखने को मिल जाएगा privacy का इस पर आपको click कर देना है इस पे click करने के बाद दोस्तो यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करके फिर से नीचे आजाना है और नीचे आने के बाद दोस्तो यहाँ पर option देखने को मिल जाएगा app lock का इस पर आपको click कर देना है इस पे click करते ही दोस्तो अगर आप पहले से set privacy password create किया है तो दोस्तो आपको वही password यहाँ पर डाल देना है अगर आपने set privacy password पहले से create नहीं किया है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम description में आपको उसका link देंगे वीडियो का कि कैसे आप set privacy password बना सकते हो तो दोस्तो चलिए मैं पहले से set privacy password create किया हूँ तो मैं अपना वही password यहाँ पर डाल देता हूँ तो ऐसा कि दोस्तो मैं अपना password डाला तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि मेरे mobile में जितने भी application download है वो सारे के सारे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे तो दोस्तो यहाँ से आपको play it को अपने ढूल लेना है जैसा कि दोस्तो यहाँ पर देख सकते हो कि play it मेरा यहाँ पर है तो मैं इस पर click करूँगा इस पर click करते ही दोस्तो यहाँ पर एक option देखने को मिल जाएगा एप log का तो उसके just e-bugle में आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा एक icon जो off है तो मैं इस पर simply इस तरी से क्लिक करके on कर दूँगा अब दोस्तो हमारे play it पर app log लग चुका है चलिए दोस्तो हम आपको इस वीडियो में दिखा देते हैं जैसा कि दोस्तो मैं अपने play it को open करता हूँ तो यहाँ पर देखने को मिल जाता है कि password मांग रहा है तो दोस्तो मैं अपना password log लगा जाऊँ तो दोस्तो इस तरीके से आप किसी भी application पर password log या app log कर सकते हैं लगा सकते हो तो दोस्तो यह रही जानकारी अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी helpful और अच्छी लगी हो तो वीडियो को like करके channel को subscribe कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ share करना मत भूलिएगा तो चलिए दोस्तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जय हिन जय भारत